पहली गाली पर सर काटने की सक्ति होने के बाद भी यदि नियानवे और गाली सुनने का समर्थ है, तो वो कृष्ण है। सुदर्शन जैसा सस्त्र होने के बाद भी यदि हाथ में हमेशा मुड़ी है तो वो कृष्ण है द्वारिका का वैभा होने के बाद भी यदि सुदामा मित्र है तो वो कृष्ण है मृत्यू के फन पर मौजूद होने पर भी यदि नर्त है तो वो कृष्ण है सर्व सामर्त होने पर भी यदि सार्थी बने है तो वो कृष्ण है दोस्तों कैसी लगी आपको एपंग्तिया जरूर कमेंट करें हमस्कार